Hey guys, welcome back to my video. आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आयरन फार्म कैसे बनाते हैं, वो भी 1.19 में इतना अच्छा काम करेगा ना कि आपने तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सोची ना होगी।
इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना। तो सबसे पहले आपको विलेज से 150 ब्लॉक्स दूर आ जाना है और वो जो फार्म दिख रहा है ना, वो अगर आपको बनाना सीखना है तो मेरी पिछली फार्म वाली वीडियो देख लेना। तो विलेज से दूर आने के बाद यहाँ पे आपको 20 ब्लॉक्स की हाइट पे चले जाना है और अब आपको एक ब्लॉक को छोड़ के सभी ब्लॉक्स तोड़ देने हैं। तो ब्लॉक बचा है उसके साइड में एक एक ब्लॉक लगाना है और फिर उन्हीं ब्लॉक के साइड में एक एक ब्लॉक और बढ़ाना है। अब आपको 2 चेस्ट लेने हैं और ऐसे लगा देने हैं और उनके पीछे 4 हॉपर लगाने हैं। अब आपको 4 ग्लास लेने हैं और चेस्ट के ऊपर लगाने हैं और जो साइड साइड की जगह है ना, वहाँ पे आपको कॉबलस्टोन लगाना है। अब आपको और एक लेयर लगानी है कॉबलस्टोन की। अब आपको चारों भी साइड में 8 ब्लॉक लगाने हैं और उनको फिल कर देना है, एक प्लेटफॉर्म बना लेना है। हमने जो ये स्क्वायर्स बनाए ना, अभी उनको फिल कर देना है। अब हमने जो ये प्लेटफॉर्म बनाया है ना, उसके ऊपर 2 ब्लॉक हाइट की एक वॉल बनानी है। अब आपको कॉर्नर में जाना है, एक ब्लॉक लगाना है और उस ब्लॉक के ऊपर पानी डालना है और उस ब्लॉक को तोड़ देना है और ऐसा आपको चारों साइड में रिपीट करना है। अब आपको यहाँ पे एक ब्लॉक छोड़ना है और पानी डालना है, ऐसे ही आपको सभी साइड्स में करना है। अब आपको लीव्स की एक बॉर्डर बनानी है कॉबलस्टोन के ऊपर से और ये जो हमारा प्लेटफॉर्म है ना, इसके नीचे टॉर्चेस लगा देनी है, नहीं तो इनकी पार्टी शुरू हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको इस कोने में 3 ब्लॉक्स लगाने हैं और इसी के साइड में आपको 11 ब्लॉक्स लगाने हैं, जैसे मैं लगा रहा हूँ। और अब आपको यहाँ पे 2 ब्लॉक्स लगाने हैं और अब हमें ये जो बीच का पार्ट है ना, उसको पूरा फिल कर देना है।
और अब हमें यहाँ पे 2 ब्लॉक्स हाई एक वॉल बना देनी है। तो अभी हमें सेंटर पे आना है और यहाँ पे 3 ब्लॉक्स लगाने हैं और नीचे के दोनों ब्लॉक्स तोड़ देने हैं। तो अभी यहाँ पे हमें टेम्पररी छोटा सा एक प्लेटफॉर्म बना देना है बेड रखने के लिए। मैंने बोला था कि यहाँ पे छोटा सा प्लेटफॉर्म बनाना है, लेकिन मैंने ही यहाँ पे एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बना दिया। लेकिन कोई नहीं, यहाँ पे हमें बेड ही रखने हैं वैसे भी। और ये बारिश तो इतनी बार स्टार्ट हो गई है ना, बहुत ज़्यादा इरिटेट कर दिया इस बारिश ने मुझे। तो यहाँ पे हमें 20 बेड्स लगाने हैं। तो अभी हमने ये जो छोटा सा प्लेटफॉर्म बनाया था ना, इसको हमें तोड़ देना है। वैसे तो ये छोटा प्लेटफॉर्म नहीं था। तो अभी हमें यहाँ पे 20 फ्लेचिंग टेबल्स लगानी है। तो अभी हमें यहाँ पे 20 विलेजर्स स्पॉन करने हैं। मैं तो क्रिएटिव में हूँ, अगर आपको सर्वाइवल में इनको लाना है तो आप माइनकार्ट का यूज़ कर सकते हैं। और जो वो नल्ला विलेजर होता है ना ग्रीन कोट वाला, उसको वो अगर मिल जाए तो उसको मार देना, वो किसी काम का नहीं। और ये देखो आ भी गया नल्ला। तो मैं जल्दी से 20 विलेजर स्पॉन कर लेता हूँ। तो अब आपको यहाँ पे स्लैब्स की एक रूफ बनानी है। स्लैब्स की बनाना, नहीं तो यहाँ पे इस रूफ के ऊपर ही आयरन गोलम स्पॉन हो जाएगा। तो मैं जल्दी से बना लेता हूँ। तो बस ये अभी लास्ट ब्लॉक है। और हमारे क्या दी, ओ सॉरी हमारे प्यारे विलेजर्स यहाँ पे रहेंगे, प्यार से रहेंगे। और ये देखो यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन भी होने लग गए। मैं स्लैब ही लगा रहा था कि यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन भी हो गए। तो आप सोच सकते हैं कि हमारा फार्म कितना अच्छे से काम करेगा। तो सबसे पहले मैं इनको मार लेता हूँ, नहीं तो यहाँ पे मैं बॉनफायर कैसे लगाऊंगा। मैंने यहाँ पे ब्लॉक्स लगा दिए हैं क्योंकि ये जो आयरन गोलम थे ना, एक के बाद एक स्पॉन ही हो रहे थे, इसलिए मैंने वहाँ पे ब्लॉक लगा दिए। तो अभी हमें यहाँ पे क्राउच होके बॉनफायर लगानी है, जैसे मैं लगा रहा हूँ। तो अभी मैंने ये जो टेम्परेरी ब्लॉक्स लगाए थे ना, ये मैं तोड़ देता हूँ। तो गाइज आप देख ही सकते हो कि हमारा फार्म कितना अच्छे से काम कर रहा है। तो गाइज अगर आपको ये फार्म पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगली इसी तरह की एक ऑसम वीडियो में।